जनप्रतिनिधि जनता से जुड़ा होना चाहिए। वो अपना प्रमाण पत्र भी लेने नहीं आए, उसकी भी नाराज़गी है। और मोदी जी के प्रति जो गरीबों का आकर्षण है, वो निरहुआ को सांसद बना के आजमगढ़ से भेजने के लिए बिल्कुल बेताब है।
नमस्कार, इस वक्त मैं मौजूद हूँ आजमगढ़ जिले में और मेरे साथ मौजूद हैं भारतीय जनता पार्टी के कद्दावर नेता अखिलेश मिश्रा गुड्डू। स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
आजमगढ़ में चुनावी समर जो है पूरी तरह से खुमार में बदल गया है। जनता भी चुनाव को लेकर काफी उत्साहित है। समाजवादी पार्टी, बसपा और रालोद भी अपने रैलियां कर रहे हैं, तो वहीं भारतीय जनता पार्टी भी पीछे नहीं है। आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी मंदुरी में आ रहे हैं, आजमगढ़ के मंदुरी में आ रहे हैं। उसी की तैयारियों में पूरी भारतीय जनता पार्टी लगी हुई है। या यूं कहें कि आज एक बड़ा परिवर्तन यहीं से शुरू होगा, या टर्निंग पॉइंट होगा। तो हम लोग देर ना करते हुए, क्योंकि चुनावी मौसम है, 12 तारीख को आजमगढ़ में चुनाव होने हैं, अखिलेश जी से उनके बारे में और बातचीत करेंगे बाद में, लेकिन सीधा चुनाव पे मैं आता हूं। आज प्रधानमंत्री जी की रैली है, उसकी क्या तैयारियां हैं?
तैयारियां बहुत ही अच्छी हैं और हमारी जो रैली होती है प्रधानमंत्री जी की, इसमें स्वस्फूर्त जनता आती है। पाँच साल में उन्होंने जो काम किया है उससे प्रभावित है। दो साल में योगी जी ने जो काम किया है उससे प्रभावित है। हमारा जो प्रत्याशी है उसकी भी एक अलग छाप है। और कल की जो रैली आपने देखा है उसमें पूरे प्रदेश से लोगों को बुलाया गया था। हमारी रैली शुद्ध रूप से,
कल मायावती ने एक बात कही कि प्रधानमंत्री जी हो सकता है ना आए, अगर आए तो मनोरंजन करके वापस चले जाएंगे, इसके विषय में क्या कहना है?
ये मायावती जी की बहुत बड़ी भूल है। प्रधानमंत्री जी जितनी मेहनत करते हैं और आजमगढ़ में उनकी पहली सभा है, उत्तर प्रदेश की पहली सभा आजमगढ़ में है और वो समय से आएंगे, जो उनका निर्धारित समय है उस पे आएंगे। मायावती जी की एक क्या कह रही हैं ये बिल्कुल हास्यास्पद है।
जैसे जब अखिलेश यादव ने यहाँ से चुनाव लड़ने का फैसला किया था, तो जब भारतीय जनता पार्टी ने दिनेश लाल यादव निरहुआ को घोषणा किया कि ये चुनाव लड़ेंगे, तो लोगों ने कहा कि भारतीय जनता पार्टी ने यहाँ सपा को वाकओवर दे दिया है। तब की परिस्थितियों में और अब की परिस्थितियों में क्या अंतर आया है?
देखिए, जब निरहुआ घोषणा हुई थी तो समाजवादी पार्टी को ये लग रहा था कि निरहुआ बहुत हल्का कैंडिडेट है। उनके अखिलेश यादव ने बयान दिए कि नाचने गाने वाले को उतारा है। शायद अखिलेश यादव भूल रहे थे, कभी मुलायम सिंह यादव के मंच पर यही निरहुआ उनके लिए भीड़ जुटाने का काम करता था। वो भूल गए। कला और कलाकार दोनों के प्रति जो उनका घिनौना बयान था। और निरहुआ जब आजमगढ़ में प्रवेश किया तो लाखों की तादाद में लोगों ने दिल से उसका स्वागत किया और निरहुआ को आजमगढ़ की जनता 12 मई को अपना कमल के फूल के चुनाव चिन्ह के सामने बटन दबाकर संसद में भेजने के लिए बेताब है, क्योंकि 2014 से 19 तक अखिलेश यादव जी के पिताजी माननीय मुलायम सिंह जी सांसद रहे, पाँच साल जनता को दर्शन नहीं हुआ। जनप्रतिनिधि जनता से जुड़ा होना चाहिए, वो अपना प्रमाण पत्र भी लेने नहीं आए, उसकी भी नाराज़गी है। और मोदी जी के प्रति जो गरीबों का आकर्षण है, वो निरहुआ को सांसद बना के आजमगढ़ से भेजने के लिए बिल्कुल बेताब है।
कहा यह जा रहा है कि जैसे अखिलेश यादव के, के अंदर एक मास अपील है, जब निरहुआ ने शुरू किया था तो जो उनकी बोलने की शैली है या जिस तरह से लोगों से वो कनेक्ट कर रहे थे खुद को, लोग पहले ये कह रहे थे समाजवादी पार्टी के लोग कि उनको देखने के लिए, उनके स्टारडम को देखने के लिए लोग आ रहे हैं, लेकिन क्या आपको लगता है कि वो भीड़ वोट में कन्वर्ट होने जा रही है?
वो भीड़ नहीं है, यही तो उनकी भूल है। वो वोट है, वो उसका निरहुआ के प्रति ज़बरदस्त आकर्षण है। और निरहुआ के प्रति और मोदी जी के बारे में, मोदी जी ने पाँच साल में इतना काम किया है गरीबों के लिए कि वो उनकी भूल तेईस मई को उनको पता चलेगा कि ये भीड़ है, कि ये वोट है, कि ये क्या है। और फिर वो आजमगढ़ से हमको लगता है कि वो पहली बार ही जब मुलायम सिंह लड़े थे तो मुलायम सिंह यादव ने जीतने के तुरंत बाद कहा था कि आजमगढ़ में लड़ना मेरे लिए बहुत बड़ी भूल थी। दोबारा वो मैनपुरी चले गए गठबंधन के सहारे, बहुजन समाजवादी पार्टी जो गठबंधन हुआ उसके सहारे इन्होंने आजमगढ़ में लड़ने की हिम्मत किया। दोबारा आजमगढ़ की जनता उसी तरह का जवाब देने के लिए बिल्कुल इनके लिए तैयार है।
कल अखिलेश यादव ने अपने बयान में कहा कि पाँच सालों में कोई काम नहीं हुआ, जनता त्राही त्राही कर रही है, अगर मैं जीता तो आजमगढ़ में रह के यहाँ के लोगों के विकास के लिए काम करूंगा। क्या आपको लगता है कि वाकई काम हुआ है या नहीं हुआ है?
देखिए, आजमगढ़ वो कई बार रहे, उनके पिताजी मुख्यमंत्री रहे, वो रहे, माननीय माननीय मायावती जी रही।
तो जब विकास की बात होती है तो आजमगढ़ में कहा जाता है कि सपा ने ही सबसे ज्यादा विकास किया है, इसके विषय में क्या कहना
विकास तो जब हमको मौका मिला तो हमने भी किया। अभी विश्व इनकी सरकार रही बारह सत्रह तक, नौजवानों को बड़ी आशा थी कि आजमगढ़ में यूनिवर्सिटी मिलेगी। इन्होंने सदन में कहा कि आजमगढ़ में, जबकि अखिलेश यादव जी स्वयं मुख्यमंत्री थे, माध्यमिक शिक्षा मंत्री बलराम यादव जी थे, इन्होंने कहा औचित्यहीन है आजमगढ़ में विश्वविद्यालय।
औचित्य है।
लेकिन हाँ, औचित्यहीन है, लिखा पढ़ी में है, आप देख लेंगे इसको रिकॉर्ड में है। लेकिन मेरी सरकार बनते ही आजमगढ़ को यूनिवर्सिटी देने का काम किया है। हमें अवसर मिला है, हम शुरू किए हैं। आप आजमगढ़ के चारों तरफ जिधर निकलेंगे उधर ही फोर लेन सिक्स लेन का जाल बिछ रहा है। काम दिखे तो वो चश्मा लगा के केवल उनको अपना काम दिखता है। भारतीय जनता पार्टी दो साल अभी हुआ है उत्तर प्रदेश सरकार को, तमाम काम किया, वो गरीबों के लिए आवास दिया, गरीबों को उज्ज्वला से जोड़ा, और ये हमारा आयुष्मान योजना जो पाँच लाख तक गरीब बेचारा दस बीस कड़ी ज़मीन रहती थी उसको बेच देता था।
इलाज के लिए।
इलाज के लिए इतने जो बड़े काम हैं वो दिख नहीं रहे हैं। शौचालय साढ़े चार लाख शौचालय केवल आजमगढ़ में बना हुआ है, ये उनको दिखता नहीं है, उनको तो अपनी चीज़ें दिखती हैं बस।
जब निरहुआ ने अपना अभियान शुरू किया था, चुनाव प्रचार करना शुरू किया, रोड शो करना शुरू किया, तब सपा समर्थक या लोग कहते थे कि जो मार्जिन होगा जीत का अखिलेश यादव और निरहुआ के बीच में लगभग पाँच से सात लाख, छह लाख ऐसे कयास लगाए जा रहे थे। लेकिन अब वही लोग कह रहे हैं कि निरहुआ ने और भाजपा की जिला इकाई ने अपनी मेहनत से उसको काफ़ी लेवल कर दिया है। पचास हज़ार से एक लाख की बात है। आज मोदी जी की रैली होने जा रही है और वो पचास और एक लाख का जो बात है, पचास हजार एक लाख का बात है, आपको क्या लगता है क्या इसमें कोई परिवर्तन होगा या कुछ चमत्कार होने की आशा है?
देखिए, वो जब निरहुआ, मैंने आपको पहले ही बताया कि जब घोषणा हुई थी तो ये बहुत होप में थे।
जी।
ये बार बार कहते थे कि डमी कैंडिडेट है, नाचने गाने वाला है, इसको देखने लोग आ रहे हैं। वो घटते घटते वो छः लाख से जीत रहे थे, छः से तीन लाख पे आए, तीन लाख से अब हमको लड़ाई मानते हैं। मैं तो मानता हूँ वो जितने हाँ, अब वो उनके समझ में आ चुका है कि निरहुआ किस तरह का चुनाव लड़ रहा है, भारतीय जनता पार्टी किस तरह का चुनाव लड़ रही है।
पचास हजार तक आंकड़ा समाप्त।
जीत तो हमारी सुनिश्चित है, हम कितने फासले से जीतेंगे।
क्या कहीं सपा खेमे में खतरे का अंदेशा है? पूरा मैनपुरी कुनबा आजमगढ़ में मौजूद है।
बिल्कुल आजमगढ़ में समाजवादी पार्टी में खुद इतने नेता हैं, फिर भी समाजवादी पार्टी का जो अखिलेश यादव का परिवार है उसको कतई आजमगढ़ के संगठन में कोई विश्वास नहीं है। वो उनका संगठन बिल्कुल तितर बितर है, इसीलिए पूरी सैफई आज आजमगढ़ में डेरा डाले हुए है। और निरहुआ को कम आंकना, भारतीय जनता पार्टी को आजमगढ़ में कम आंकना, ये उनके लिए खतरे की घंटी है।
बारह तारीख को इलेक्शंस हैं, आज मोदी जी की रैली है। उस इलेक्शंस के लिए भारतीय जनता पार्टी के लिए कितना टर्निंग पॉइंट साबित होगा आज की रैली?
आज की रैली बिल्कुल मोदी जी जहाँ भी जाते हैं तो टर्निंग तो हो ही जाता है। मोदी जी का अथक परिश्रम, गरीबों के प्रति अथाह प्रेम, और निश्चित रूप से ये मान के चलिए कि हम मानते हैं कि मोदी जी के आने से ही हमारा 20 परसेंट मत यूँ ही बढ़ेगा, लोग और प्रभावित होंगे और जो हमारा जीत का फासला है वो उसमें बढ़ने में और काम करेगा।
एक आखिरी सवाल लूंगा आपसे। कहा यह जाता है कि अखिलेश यादव ने यश भारती का सम्मान दिया था दिनेश लाल यादव निरहुआ को, अब उन्हीं के मंच से या उन्हीं के नेता उन्हें नचनिया या नाचने गाने वाले कहते हैं, तो एक कलाकार के तो, के तौर पे आप क्या जज करते हैं? क्या ये सही है किसी को इस तरह से जस्टिफाई करना, पहले सम्मान देना फिर बाद में उसका अपमान करना, ये कितना जायज़ है?
देखिए, ये बहुत अच्छा सवाल आपका रहा कि जब यश भारती उन्होंने दिया तो निरहुआ उनके लिए कलाकार था, उसकी कला अच्छी थी, उन्होंने यश भारती दे दिया। निरहुआ जब देशभक्ति के प्रति, मोदी जी के प्रति, भारतीय जनता पार्टी के प्रति जो प्रेम उसका आया तो उन्होंने उसी कलाकार को जिसको यश भारती दिया था उसकी तौहीनी किया, उसने नाचने गाने वाला उनको बताया। इसलिए मैं ये बिल्कुल कहना चाहता हूँ कि वो उनका आकलन ही बिल्कुल खराब है या फ्रस्ट्रेट हैं। उनका दिमाग आज के डेट में आजमगढ़ में चुनाव लड़ने की वजह से काम नहीं कर रहा है। तो निरहुआ निरहुआ है, आजमगढ़ की जनता उसको सांसद बनाकर दिल्ली भेजेगी। और अखिलेश यादव जी का क्या होगा ये आप जानते हैं, चुनाव हारने को बिल्कुल चमत्कार होने वाला है, क्योंकि सत्रह के परिणाम आप देखे हैं, हम कई सीटों पर हजार दो हजार मतों से चुनाव हार गए थे।
चमत्कार की आशा है
मोदी जी शायद उस समय आ गए होते तो हम उस समय भी परिणाम दूसरे होते।
परिणाम दूसरे होते।
हम लोगों का दुर्भाग्य था, लेकिन आज सौभाग्य है कि मोदी जी आ रहे हैं। और मोदी जी आजमगढ़ के चुनाव को बिल्कुल गंभीरता से लिया है उन्होंने और निश्चित ही जीत होगी हमारी।
निश्चित ही हमारी तरफ से भी आपकी पार्टी को आगामी चुनाव के लिए शुभकामनाएँ।
Thank you आपको।
तो ये थे अखिलेश मिश्रा गुड्डू जी, जिनसे हमने बातचीत की। उन्होंने बताया कि आज मोदी जी का रैली है और साथ ही उन्होंने ये भी कहा कि दिनेश लाल यादव निरहुआ ने अपने जिस तरह से वो चुनाव प्रचार उन्होंने किया, जनसंपर्क किया लोगों से, पूरी तरह से कनेक्ट हो चुके हैं। भाजपा इस चुनाव में कुछ बड़ा करने जा रही है और आज की ऐतिहासिक रैली, नरेंद्र मोदी जी की ऐतिहासिक रैली आज के लिए टर्निंग पॉइंट साबित होगी 12 तारीख के लिए। हमसे बातचीत करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।
धन्यवाद।
अगर आपको हमारी खबर अच्छी लगी तो खबर को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। साथ ही स्क्रीन पर दिख रही घंटी को दबाएँ ताकि आप तक हमारी सभी खबरों के नोटिफिकेशन पहुंचते रहें।